आज हम आपको जो दवा दिखा रहे हैं, ये देखिए माल्ट के रूप में आती है, Calphoferol माल्ट के नाम से आती है। क्या आपने कभी अपने पशुओं में इस दवा का प्रयोग किया है? यदि नहीं किया है तो यह दवा बहुत शानदार होने वाली है। इसको खिलाने से पशुओं का वजन बहुत तेजी से बढ़ेगा, पशु को भूख तेजी से लगने लगेगी, पशु मोटा तगड़ा होने लगेगा। तो एक बार आप इस दवा का प्रयोग अपने पशुओं में करें, जिससे आपके पशुओं में बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे, तो बने रहे आप इस वीडियो में अंत तक। यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथियों, हमने ऐसे पशु देखे हैं जिसकी भूख कम हो जाती है, पशु चारा कम कम खाता है। आपने देखा होगा कि जो पशु चारा कम खाता है, दाना कम खाता है, पानी कम पीता है और वो दुबला पतला होता जाता है। यह हर पशु मालिक के साथ में देखने को मिलता है कि जो पशु चारा दाना कम खाएगा, धीरे धीरे वो कमज़ोर होता जाएगा। हम आपके लिए शानदार दवाई लेके आए हैं जो Calphoferol नाम से आती है, जो कि एक माल्ट के रूप में आती है, साथियों चटनी के रूप में आती है। यह एक ऐसी दवा है जिसके अंदर सारे विटामिन मिनरल्स पाए जाते हैं। ये बहुत शानदार दवा है। यह पशुओं की भूख खोलेगी, पशुओं को मोटा करेगी, तगड़ा करेगी। आप इस दवा का प्रयोग एक बार अपने पशुओं में जरूर करें, क्योंकि आपने कई सारी दवाइयाँ खिला दी है, ट्रीटमेंट करवा लिया है, आपका पशुओं का वजन नहीं बढ़ पा रहा है। मार्केट में ऐसी कई सारी दवाइयाँ आती है जिसका आप प्रयोग करते हैं पर आपको रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। साथियों, ये एक ऐसी दवा है, बहुत शानदार दवा है, जिसका कि आप प्रयोग करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। हमने अभी तक इस पे वीडियो नहीं बनाया था क्योंकि हमने पहले इसमें रिजल्ट ट्राई किया है। हम इसके प्रैक्टिकली वीडियो भी लाएंगे, बहुत जल्दी आपको प्रैक्टिकली वीडियो मिलेगा, तो आप वो भी देखिए, क्योंकि यह एक ऐसा माल्ट है, Calphoferol नाम से आता है, पशुओं में बहुत गजब रिजल्ट देखने को मिलता है। हमने ऐसे पशुओं में ट्राई किया है जो पशु बहुत कमज़ोर हो चुके थे, जिसका प्रयोग उन्होंने कम से कम एक माह तक किया है। साथियों, इसके बाद आपको क्या शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। हर पशु मालिक चाहता है कि उनका पशु भी मोटा हो, तगड़ा हो, उसका वजन बढ़े, पर यह नहीं हो, देखने को नहीं मिलता है। पशु मालिक लिवर टॉनिक प्रयोग करता है। कभी-कभी आपने देखा है कि लिवर टॉनिक से भी आपको रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। कभी-कभी आपने मिनरल मिक्सचर खिला है, उसके बाद भी रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है, जिससे हर पशु मालिक परेशान हो जाता है और उस पशु को सस्ते दामों में मार्केट में बेच देता है। तो आपको यह काम बिल्कुल भी नहीं करना है। हम आपके लिए इसीलिए वीडियो लेके आए हैं जिसका कि आप प्रयोग करेंगे तो आपको बहुत शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। साथियों, इस वीडियो में हमने जो दवा बता रखी है ये बिल्कुल रियल है, किसी तरह की कोई फेक दवाई नहीं है। बिल्कुल हम प्रैक्टिकल वीडियो लेके आए हैं। हम प्रैक्टिकल इसलिए लेके आए हैं कि आपको दवा दिखानी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम डायरेक्ट यदि वीडियो बनाते हैं बहुत सारे पशु मालिक को समझ में नहीं आता है, दवाई का नाम समझ में नहीं आता है, जिससे वो मार्केट से दवाई लाते हैं तो इससे मिलती जुलती दवाई ले आते हैं जिससे उनको रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। तो आप भी इन चीज़ों से बचे, इसकी मिलती जुलती दवाइयों से बचे। सेम दवाई लाना है आपको, इसी तरह की पैकिंग आएगी और इस प्रकार की जो दवा आती है इसका रिजल्ट आपको अच्छे से देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं कि आप पशुओं का वजन तेज़ी से बढ़ाने के लिए इस दवा का डोज क्या रख सकते हैं। तो देखिए इसका डोज है बड़े पशुओं में तीन कुंटल से बड़े में तीस से पचास ग्राम, तीस से पचास ग्राम सुबह शाम दे सकते हैं। छोटे पशुओं में दस से पंद्रह ग्राम देना है। साथियों इसका क्या गजब रिजल्ट है, बहुत शानदार रिजल्ट देखने को मिलता है। तो आप इस तरीके से अपने पशुओं को दे, सुबह शाम खिलाए, लगातार एक महीने तक भी दे सकते हैं, कहीं किसी तरह की दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। इसमें कैल्शियम भी पाया जाता है, विटामिन, मिनरल, आयरन सारी चीज़ें पाई जाती है। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।